अब हम लोग बात करते हैं Mathematical Operations की। तो मेनली जो Mathematical Operations है वो सब क्या है? Addition, subtraction, multiplication and division. ठीक है, बचपन में जब मैं बहुत छोटा था तो मैंने फर्स्ट टाइम ये सब पढ़ा था कि तीन तरह के लॉज बताए गए थे, जिसमें से एक था कम्यूटेटिव, और मैंने हिंदी मीडियम में पढ़ा था तो इसको कुछ साहचर्य नियम, विनिमय क्रम विनिमय नियम, और अभी मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि उसको क्या बोला करते थे। आ, मुझे एक बार टर्म्स देखना पड़ेगा, बट उसका मीनिंग क्या था वो मुझे समझ में आ गया था। तो एक तो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी हुआ करती थी, एक हुआ करती थी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, और एक होती थी जिसको हम लोग बोलते थे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। ठीक, क्या होता था ये? कम्यूटेटिव का मतलब होता था कि कोई दो नंबर्स आपने उठाए, दो पॉजिटिव नंबर्स हैं, तो a plus b equal to b plus a होगा। आप a में b को ऐड करें या b में a को ऐड करें, दोनों बार एक ही आंसर आएगा। ये बोला जाता है इक्वल टू है, इसका मतलब ये कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को ये सेटिस्फाई करता है। ऐसे एसोसिएटिव होता है। एसोसिएटिव में क्या होता है कि let us suppose you have to add a plus b and c, और इसको आप दो तरह से कर सकते हो। एक बार आपने ए को अलग रखा और बी और प्लस सी को आप पहले ऐड कर दिया, दूसरी बार आपने ए और बी को पहले ऐड कर दिया, फिर आपने सी को ऐड किया। दोनों ही केसेस में जो आंसर है वो बराबर आएगा। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी क्या होती थी? मल्टीप्लिकेशन के केस में a into B plus C है, तो आप क्या करते थे, इसको पहले बी से मल्टीप्लाई करा देते थे, फिर आपने ऐड किया, फिर सी से मल्टीप्लाई करा दिया। तो ये जो तीनों कंडीशंस हैं वो नॉर्मली Rational Numbers जितने भी हैं वो सारे सेटिस्फाई करते थे। ठीक है, ये जो थी ये सब कुछ क्या था, satisfied by rational numbers. But जब हम बात करते हैं Irrational Numbers की, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, उसमें भी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी और डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ये तीनों ही सेटिस्फाइड होती हैं, तीनों को ही Irrational Numbers भी सेटिस्फाई करते हैं, राइट। इसका मतलब क्या हुआ कि ये तीनों प्रॉपर्टीज हमेशा ही, चाहे rational हो चाहे Irrational हो, काम करेंगी। लेकिन एक और केस हुआ करता था, जब हम लोग Rational Numbers की बात करते थे तो हमें अगर आपने एक Rational Number में दूसरा Rational Number ऐड किया है तो हमें हमेशा ही एक Rational Number ही मिलेगा। ठीक है, देखिएगा, समझिएगा, हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, ऐड करने की। ऐसे ही आपने अगर सब्ट्रैक्ट किया तो भी हमें rational ही मिलेगा। आपने दो को मल्टीप्लाई किया दो Rational Numbers को, ठीक है, तो rational plus rational is equal to rational, rational minus rational is also a rational number, rational multiplied by a rational number is also a rational number.
और अगर आपने एक Rational नंबर को दूसरे Rational नंबर से डिवाइड किया तो भी आपको जो भी नंबर मिलेगा वो भी हमेशा Rational होगा। ये भी सेटिस्फाई किया जाता था कब, जब हम Rational नंबर्स की बात करते थे। ओके, लेकिन Irrational नंबर्स के केस में ऐसा हमेशा नहीं है, ठीक है। अगर मान लीजिए Irrational नंबर्स हैं दो, ए प्लस बी, अभी तो हमने यहाँ पर Rational माना हुआ था, ठीक है, ये जो भी था हमने Rational माना हुआ था, लेकिन अभी आप मान लीजिए कि हम Rational की जगह Irrational मान ले रहे हैं ए और बी को, तो ए प्लस बी क्या हमेशा Irrational होगा? अगर ए Irrational है और बी Irrational है तो ए प्लस बी हमेशा Irrational होगा? नो, ठीक है, नो। इसका मतलब Rational भी हो सकता है और Irrational भी हो सकता है। कैसे? फॉर एग्जांपल मान लीजिए एक नंबर है रूट टू एंड दूसरा number is minus root two, ठीक है। अब अगर हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो will get zero, because root two plus minus of root two is equal to zero and zero is a rational number. Rational क्यों है zero? Because can be written in a form of, in the form of P upon Q, ठीक है। कुछ भी कर दीजिए तो पी है और क्यू है, क्यू इज नॉन जीरो, इसका मतलब ये Rational हो गया। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है कि आपने दो Irrational नंबर्स को ऐड किया और आपको मिल क्या रहा है Rational नंबर। नॉट नेसेसरली कि आपको हमेशा Rational मिले, Irrational भी मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर Irrational कैसे मिल सकता है? मान लीजिए आपके पास टू रूट टू था और उसमें आपने माइनस रूट टू को ऐड किया, इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास रूट टू बच गया। टू अंडर रूट टू से एक रूट टू आप डिडक्ट करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, रूट टू, राइट। तो ये तो Irrational है, इसका मतलब कैन बी एनीथिंग। इसी तरह से अभी मैं इसको सारे जो भी Mathematical Operations हैं वो किस तरह से लगेंगे मैं बता देता हूँ। तो, अ, दूसरा इसी तरह से अगर आप सब्ट्रैक्शन की बात करेंगे और दो नंबर्स हैं आपके पास तो कुछ भी हो सकता है, जैसा एडिशन है वैसा ही सब्ट्रैक्शन के केस में भी होता है। मान लीजिए आपको रूट टू में रूट टू ही डिडक्ट करना है तो ये हो जाएगा आपका Rational, और टू रूट टू से अगर सेम एग्जाम्पल मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, रूट टू डिडक्ट करना है तो क्या हो जाएगा, रूट टू मिलेगा जो कि Irrational. इसका मतलब कुछ भी हो सकता है। ऐसा ही मल्टीप्लिकेशन के केस में भी है। मल्टीप्लिकेशन केस में आपने टू अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई किया अंडर रूट टू को, तो आपको क्या मिल जाएगा, you will get two into two that is four. ये रूट टू और ये टू रूट मिलकर के रूट टू हो गया, और ये तो टू पहले से ही है। ऐसे ही अगर आपने टू रूट टू से एक दूसरा Irrational number three root three का मल्टीप्लाई किया तो root two under root six मिलेगा, और ये अभी भी Irrational है। तो देखिए यहाँ पर आपने एक Irrational नंबर से दूसरे Irrational नंबर का मल्टीप्लाई किया and you get a rational number. यहाँ पर आपने एक Irrational से दूसरे Irrational का मल्टीप्लाई किया, you get an irrational number, right. तो यहाँ पर कुछ पक्का नहीं है और सेम गोज विद डिवीजन। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है जो अल्टीमेटली बात समझ में आई वो ये है कि जब भी हम बात करेंगे इन प्रॉपर्टीज़ की वो तो Irrational Numbers भी सेटिस्फाई करते हैं। कौन कौन से? Commutative, associative and distributive. But जब हम Mathematical Operations की बात करेंगे कि Mathematical Operations लगाने के बाद से जो नेचर है वो क्या बदल जा रहा है, तो Irrational केस में कुछ भी सर्टेन नहीं है। ठीक है, Irrational केस में नॉट सर्टेन कि Rational रहेगा या Irrational रहेगा, और Rational के केस में हमेशा ही Rational रहेगा, ऑलवेज Rational. ओके, तो ये आपको समझ में आ गया होगा अब, और इसको रटने की ज़रूरत नहीं है। बट ये, अ, कई लोग सोचते हैं कि rational plus rational irrational, sorry rational plus rational is rational, ऐसे ही Irrational प्लस Irrational हमेशा Irrational होगा, जबकि ऐसा नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। तो अब यहाँ पर हमसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। द सम और difference of a rational number and an irrational number is irrational. ये क्वेश्चंस नहीं पूछे जा रहे हैं, ये हमको कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स बताए जा रहे हैं। इसमें क्या कहा जा रहा है कि आपके पास एक कोई Rational Number है, लेट सपोज 2, दूसरा आपके पास एक Irrational Number है, लेट सपोज 2। तो अगर आप इसको चाहे ऐड करें चाहे आप डिडक्ट करें, हमेशा ही आपको एक Irrational मिलेगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो Irrational है वो ऐसे, ऐसे भी समझ सकते हैं कि पहले से एक घर में Rational रह रहा था, उसके पास एक Irrational और आ गया। तो जब Irrational आ गया तो Irrational इतना ज़्यादा डोमिनेटिंग है कि जो ओवरऑल नेचर है रहने वालों का वो Irrational हो गया। ठीक है, नॉट नेसेसरली ट्रू, हमेशा ऐसा नहीं होगा। ये तो हमेशा ही होगा Rational प्लस Irrational, लेकिन ऐसा नहीं है कि जहाँ पर Rational और Irrational इन्वॉल्व हो हम हर केस में Irrational ही आपको मिले। बट, uh, यहाँ पर हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक तो आपको बात समझ आई कि Rational जो है वो बहुत डोमिनेटिंग है। अभी दूसरा केस क्या है, प्रोडक्ट और quotient of a non zero rational number with an irrational number is irrational. यहाँ पर भी Irrational हावी हो गया। नॉन जीरो क्यों बोला गया? क्योंकि भाई अगर जीरो से आप मल्टीप्लाई कर दोगे किसी भी नंबर को, ये एक रियल नंबर है, Irrational है तो क्या हुआ है तो रियल नंबर, क्योंकि रियल नंबर्स में ही Irrational Numbers भी आते हैं, तो ये भी जीरो हो जाएगा, और जीरो तो आपको पता है कि Rational Number है। लेकिन अगर नॉन जीरो, ठीक है, नॉन जीरो ये क्या है, नॉन जीरो Rational Number में आपने अगर Irrational Number से मल्टीप्लाई किया तो you will get an irrational number always, यानी कि यहाँ पर भी Irrational ही डोमिनेट कर गया। अब तीसरी कंडीशन क्या इन्होंने लिखी हुई है, if we add, subtract, multiply और डिवाइड टू इरेशनल्स, कितना two irrationals, the result may be, ठीक है, मे बी, ये मे बी लिखा हुआ है, ध्यान से पढ़िएगा इसको, ये देखिए क्या है ये मे बी, राइट। इस केस में मे बी Rational और Irrational, कैसे? तो देखिए <laughs> Rational और Irrational है तो Irrational डोमिनेट कर रहा है, हमने देख लिया, चाहे एडिशन सब्ट्रैक्शन हो और चाहे मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हो। लेकिन दो इरेशनल्स अगर हैं तो दो Irrational Rational भी बना सकते हैं। कैसे?
हम लोगों ने लास्ट टाइम देख भी लिया था वैसे यहाँ पे कि नॉट नेसेसरली अगर आप दो Irrational को ऐड कर रहे हो, को मल्टीप्लाई कर रहे हो या ऐड कर रहे हो तो rational भी मिल सकता है। जो बात पीछे देखी थी उसी का एक तरह से रीइटरेट किया गया यहाँ पर थर्ड पॉइंट में। थर्ड पॉइंट में जैसे एग्जांपल हम लोग कोई दूसरा ले लेते हैं, तो लेट अस सपोज आप क्या कर रहे हैं, टू अंडर रूट सिक्स है आपके पास, ये एक Irrational नंबर है, इसको आपने रूट सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको क्या मिल गया, ट्वेल्व। ठीक, irrational into irrational is a rational number, not always, यानी कि और टू अंडर रूट सिक्स है, इसको आपने किसी दूसरे irrational number for example root three से मल्टीप्लाई कर दिया तो आपको क्या मिलेगा, सिक्स रूट टू। ये करके देखिएगा, हो सकता है कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएं, जो भी कंफ्यूज हो रहा है मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो अभी यहाँ पर हो क्या रहा है कि एक बार तो आपको rational मिल गया और एक बार आपको Irrational मिल गया। इसका मतलब जब आप दो इरेशनल्स को ट्रीट करेंगे, ठीक है, तब आपको नहीं पता है कि आपको क्या मिलेगा, rational भी मिल सकता है और Irrational भी मिल सकता है। ठीक है, okay. We now show how to find root x for any given positive real number x geometrically. ये मैंने ऑलरेडी आपके लिए बना दिया है, आ, ये ऑन पेपर ही बनाया जाना चाहिए और मैं इसको ब्रीफ में <clears throat> यहाँ पर बता दे रहा हूँ, बट यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑन पेपर ही आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इसमें हम कोई भी एक्स लेंथ का आ, एक लाइन सेगमेंट बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, हम वन यूनिट का लाइन सेगमेंट और बनाते हैं, ठीक। उसके बाद क्या करते हैं, हम इसका मिड पॉइंट निकालते हैं। मान लीजिए ये हो गया मिड पॉइंट, यहाँ से हम आर्क लेकर के एक सर्कल बना देते हैं। अब सर्कल बहुत ही गंदा बनेगा, इसके लिए I am sorry, semi circle, ठीक है। मान लीजिए यहाँ तक जा रहा था, तो ये जो पॉइंट है, अगर ये ए था, ये बी था, तो ये क्या हो जाएगा सी, और ये डिस्टेंस आपकी वन यूनिट है, और ये डिस्टेंस जो आपकी स्टार्टिंग में थी वो थी एक्स यूनिट, राइट। तो एक्स प्लस वन टोटल है, तो जो सेंटर पॉइंट होगा वो क्या होगा, वो होगा x plus one upon two, right. ये जो जो भी डिस्टेंस आएगी, अगर आपने इसको ओरिजिन मान लिया, इफ ए इज ओरिजिन, अभी हालांकि ए को ओरिजिन मत मानिए, तो क्या करेंगे हम बी से जब परपेंडिकुलर एक ड्रॉ कर देंगे तो जहां पर भी कट कर रहा है, ये जो डिस्टेंस आ रही है, ये डिस्टेंस हो जाएगी अंडर रूट ऑफ एक्स। कैसे होगा, क्यों होगा, मैंने इसको समझाया हुआ है। अब जिस जिसको ये समझ में आ गया वहाँ पर, यहाँ पर मुझे लिख करके बताए कि आपको समझ में आ गया या नहीं समझ में आ गया कि ये रूट एक्स कैसे होगा, और जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो फिर से जो ऑन पेपर मैंने ड्रॉ करके बताया उसको देख ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, आपके अपने चैनल ApniClass को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you very much, have a nice day.